जय हिंद साथियों, नमस्कार। स्वागत है आपका Shikshakul के इस यूट्यूब परिवार में। साथियों, फाइनली एक खबर आ रही है सुप्रीम कोर्ट से, जहां पर सुप्रीम कोर्ट ने जो केंद्र सरकार के द्वारा अनुच्छेद 370 का दर्जा हटाया गया था जम्मू कश्मीर का, उसको वैध बताया हुआ है।
The state of Jammu and Kashmir does not retain any element of sovereignty after the execution of the instrument of accession and the issuance of the proclamation dated 25 November 1949 by which the Constitution of India was adopted. The state of Jammu and Kashmir does not have internal sovereignty, which is distinguishable from the powers and privileges enjoyed by other states in the country. Article 370 was a feature of asymmetric federalism and not sovereignty.
यानी 5 अगस्त 2019 का जो निर्णय था उसको वैध बताया हुआ है। इसके अलावा कुछ कहा है सुप्रीम कोर्ट ने, Jammu and Kashmir did not retain any sovereignty after accession to India. इसके बाद आप देखेंगे लगातार जो हमारे प्रधानमंत्री हैं नरेंद्र मोदी जी साहब, अमित शाह जी हैं, उन्होंने हर्ष प्रकट किया है। इसके अलावा कुछ नेता हैं जिसमें ओवैसी साहब थे जो देख रहा था मैं अभी, इसके अलावा जो पीडीपी के चेयरमैन हैं फारूक अब्दुल्ला साहब साहब महबूबा मुफ्ती हैं, इन्होंने सबने खेद जताया हुआ है। इन्होंने कहा है हम सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन से निराश हुए।
नहीं, आज जो फैसला आया हम उससे मुतमईन नहीं हैं और हमारा मानना यह है कि।
तो आखिरकार आइए जान लेते हैं हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से यहाँ पे कौन-कौन से पॉइंट निकल के आएंगे जो आपको याद रखने चाहिए इस Verdict के साथ। तो पहले देख लेते हैं सबसे पहले इंपॉर्टेंट पॉइंट कौन से रहेंगे। तो आप याद रखिएगा, जब भी हम इस केस की बात करेंगे तो हमें ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य जानना बहुत जरूरी होता है। इसके बाद में हम वर्तमान में आ पाएंगे। तो यहाँ पे आपके जो की टर्म बनेंगे इन्हीं के हम इर्द गिर्द बात करेंगे। ये होगा एक पहला अनुच्छेद 370 क्लॉज 3 जो पहला की टर्म होगा हमारा। इसके बाद हम जो बात करेंगे, <clears throat> इसके बाद जो हम बात करेंगे अनुच्छेद 367 पर बात करेंगे, संविधान जम्मू कश्मीर पर लागू आदेश 2019 जो 5 अगस्त 2019 का निर्णय था। इसके बाद में हमारे लगता है वर्तमान में भी जब भी 5 अगस्त आता है तो कुछ ना कुछ सुगबुगाहट चलती रहती है कि पता नहीं क्या हो जाएगा 5 अगस्त 2019 के बाद। इसमें आप जानते हैं 6 अगस्त को आखिरकार राष्ट्रपति के आदेश के बाद ये जम्मू कश्मीर का जो स्पेशल दर्जा था उसको खत्म कर दिया था। यहाँ पे आपको एक चीज और याद रखने की आवश्यकता है, भाग 21 अस्थायी संक्रमणशील और विशेष प्रावधान जम्मू कश्मीर संविधान सभा के द्वारा, और अनुच्छेद 370 भी आपको याद रखने की आवश्यकता है। तो आइए थोड़ा सा हम बैकग्राउंड में समझ लेते हैं क्या एक्चुअली में हुआ क्या था। तो साथियों ध्यान रखिएगा, आपको पता है कि भारत शुरुआत में, जब अगर हम बिल्कुल शुरुआत से बात करें तो भारत उपनिवेश हुआ करता था। इसके बाद में जब आज़ादी मिली तो इसके बाद में कुछ राज्य थे जो भारत के साथ नहीं आना चाहते थे, तो उनके साथ हमारे सरदार वल्लभ भाई पटेल ने क्या किया, instrument of accession O I O A sign करवाया। इसमें क्या था, आपके कुछ चीजें जैसे भी कोई भी सोवरनिटी है वो राज्य अपनी एंजॉय करेंगे, लेकिन विदेश मामले और इसमें संचार मामले और रक्षा के मामले इनको राज्य सरकार देखेगी। आखिर एक ऐसा ही राज्य था जम्मू कश्मीर जिसने इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन साइन किया, ठीक है। तो ये आखिर कुल मिला के इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन साइन हो गया। इसके बाद एक डेट आती है, ये डेट आपके लिए इंपॉर्टेंट है, 27 अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास की। 27 अक्टूबर, रुकिएगा थोड़ा सा, 27 अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास की। इस डेट में क्या होता है, इस डेट में अनुच्छेद 370 शामिल कर लिया जाता है और भाग 21 को शामिल कर लिया जाता है संविधान सभा के द्वारा, जिसमें लिखा होता है अस्थायी, संक्रमणशील और विशेष प्रावधान जम्मू कश्मीर को लेकर। तो आखिर 370 अनुच्छेद जिसमें संरक्षण मिल जाता है अनुच्छेद जम्मू कश्मीर को, इसके अलावा भाग 21 को शामिल कर लिया जाता है। लेकिन भाग 21 का जो शीर्षक है इसको ध्यान रखिएगा, अस्थायी प्रावधान लिखा हुआ है और आखिर आप चल के देखेंगे आगे चल के इसी का फायदा उठाया जाएगा। तो कुल मिला के हमारी बात यहां से शुरू होती है, भाग 21 अनुच्छेद 370। आगे चल के क्या होता है, 25 जनवरी उन्नीस सौ सत्तावन को, 25 जनवरी उन्नीस सौ सत्तावन को जो संविधान सभा थी जम्मू कश्मीर की, ये अपने आप को खारिज कर देती है, अपने आप को भंग कर देती है। मैं आपको थोड़ा सिनॉप्सिस समझाने की कोशिश कर रहा हूं, तो थोड़ा वैसे ही समझिएगा क्योंकि बहुत नहीं तो ये लेक्चर आपका दो घंटे का भी जा सकता है। थोड़ा मैं आपको सिनॉप्सिस समझाने की कोशिश कर रहा हूं। तो 25 जनवरी उन्नीस सौ सत्तावन को संविधान सभा भंग हो जाती है और इसके बाद में चूंकि अभी संविधान सभा ही सारे निर्णय ले रही थी जम्मू कश्मीर से संबंधित, तो ऐसे में क्या होता है, कुल मिला के हमारे यहाँ पे हाई कोर्ट के निर्णय के माध्यम से, विभिन्न निर्णयों के माध्यम से यह सिद्ध हो जाता है कि जो जम्मू कश्मीर के प्रावधान हैं ये एक स्थायी प्रावधान है, इनको संविधान से नहीं हटाया जा सकता। लेकिन कुल मिला के ये पूरा सिनेरियो चेंज होता है 5 अगस्त 2019 को। चूंकि आप जानते हैं जो बीजेपी है इनका हमेशा से एक पूरा बड़ा एजेंडा रहा है कि जम्मू कश्मीर को भारत में शामिल करना है, इसका स्टेटस दर्जा खत्म करना है। श्यामा प्रसाद मुखर्जी और भी बहुत सारे, लाल कृष्ण आडवाणी, अटल बिहारी वाजपेयी, सबका ये एजेंडा रहा है। तो आखिरकार 5 अगस्त 2019 को सरकार के द्वारा संविधान जम्मू कश्मीर पर लागू, संविधान जम्मू कश्मीर पर लागू, जम्मू कश्मीर पर लागू आदेश 2019 लाया जाता है, 2019। और इसमें क्या चुनौती दी जाती है, जो 370 के कुछ प्रावधान थे जो जम्मू कश्मीर को अलग से स्वायत्तता प्रदान करते थे, आखिरकार ये पारित हो जाते हैं संसद में। अगले ही दिन 6 अगस्त 2019 को हमारे राष्ट्रपति साहब जो थे, कोविंद साहब थे उस समय, वो क्या कर देते हैं, इसको रिएक्टिफाई कर देते हैं। आखिरकार जम्मू कश्मीर के सारे जो राज्य का दर्जा था वो भी खत्म हो जाता है और इस तरीके से आप देखेंगे यूटी बन जाते हैं। लेकिन यह होता क्यों है, ऐसा होता कैसे है, कैसे कर पाते हैं कोविंद साहब, यहाँ पर एक आपके लिए क्वेश्चन बनता है। तो इसके लिए आपको चलना पड़ेगा अनुच्छेद 370 क्लॉज 3 में। थोड़ा सा मुझे लग रहा है आप समझ पा रहे होंगे। 370 क्लॉज 3 ये क्या कहता है? 370 क्लॉज 3 ये बोलता है जम्मू कश्मीर की संविधान सभा के बिना आप जम्मू कश्मीर में कोई भी संशोधन नहीं कर सकते हैं। तो कुल मिला के संविधान सभा की बात करता है जम्मू कश्मीर की। इसके अलावा बात करता है ये, ये बात करता है राष्ट्रपति की अनुमति आवश्यक है कोई भी अगर चीज लागू होगी जम्मू कश्मीर पर। तो आखिरकार ये जो संविधान सभा वाला उपबंध है तो इसमें संशोधन लाया जाता है और संविधान सभा की जगह विधानसभा से इसको प्रतिस्थापित किया जाता है कि इसकी अभिव्यक्ति के रूप में संविधान सभा को विधानसभा समझेंगे हम और राष्ट्रपति की अनुमति को सही माना जाता है। चूंकि आप जानते हैं दिसंबर दो हज़ार उन्नीस में, दिसंबर 2018 से ही यहाँ पर राष्ट्रपति शासन लागू था, राष्ट्रपति शासन। तो ऐसे में क्या किया जाता है, राष्ट्रपति शासन लागू था, ऐसे में क्या किया जाता है, विधानसभा के समस्त अधिकार मिल जाते हैं कुल मिला के किसको, यहाँ पे जो गवर्नर होते हैं उनको, और आखिरकार विधानसभा की पूरी की पूरी पावर गवर्नर को स्थानांतरित हो जाती है और गवर्नर इस माध्यम से जो ये अधिसूचना थी पूरी 370, इसको हटाने के लिए हामी भर देते हैं और कुल मिलाकर संशोधन हो जाता है। आखिरकार आखिरकार सुप्रीम कोर्ट में केस होता है और सुप्रीम कोर्ट में बात निकल के आती है कि इसको हटाया जाना पूरी तरीके से असंवैधानिक था। ये इस तरीके से बात करते हैं, मतलब जो भी आ, उसमें पिटीशन फाइल करते हैं। लेकिन आखिरकार आपके लिए सबसे महत्वपूर्ण डेट है ये चार सालों के बाद। चार सालों के बाद आखिरकार सुप्रीम कोर्ट ने इस पर सितंबर से विचार करना शुरू किया था। सुप्रीम कोर्ट का ये निर्णय फाइनली आ जाता है कि नहीं, आखिरकार 370 को हटाना सही है। और आंतरिक और इसके अलावा अदालत ने कहा कि जम्मू कश्मीर राज्य की कोई आंतरिक संप्रभुता नहीं थी और भारतीय संविधान को जम्मू कश्मीर राज्य में लागू करने के लिए राज्य सरकार की सहमति की आवश्यकता नहीं थी। आखिरकार सुप्रीम कोर्ट बोल चुका है, अपने आप में बहुत ही बड़ी लाइन है। यह माना गया कि अनुच्छेद 370 एक अस्थायी प्रावधान था, आखिरकार सुप्रीम कोर्ट ने मान लिया है। तो ये अपने आप में बहुत बड़ी खबर है, जम्मू कश्मीर राज्य का पूरी तरीके से हमारे यहाँ पर विलय हो गया, कोई परेशानी नहीं बची है। चूंकि सुप्रीम कोर्ट का एक डिसीजन फंसा हुआ था तो ऐसा लग रहा था कहीं कुछ हो ना जाए, लेकिन हम सब पहले ही जानते थे ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। तो ये आपके लिए पूरा का पूरा जो पूरी की पूरी न्यूज़ है बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण रही है और रहेगी। और ये 11 दिसंबर का जो आपके लिए दिन है आज का, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो बढ़िया से आप लोग खुशी मना सकते हैं, क्योंकि एक चूंकि हमारा जम्मू कश्मीर हमेशा से राज्य रहा है, हम लोग उसका इमोशनली हमारे साथ जुड़ा हुआ है। तो ऐसे में जम्मू कश्मीर का भारत में पूरी तरह आ जाना एक बहुत बड़ी बात है। बस थोड़ी सी समस्या की बात है कि कुछ हमारे देश के नेता हैं वो थोड़ा सा दुखी चल रहे हैं, नहीं कोई बात नहीं, दुखी रहने दीजिए। कुल मिला के भारत की सोवरेनिटी के आप साथ आपको खड़ा होना है, क्योंकि आप सिविल सेवक हैं, सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे हैं आप, तो आपको सरकार के साथ भी खड़ा होना पड़ेगा और भारत की संप्रभुता के साथ भी खड़ा होना पड़ेगा। यहाँ पे एक बात आपको बताना बहुत ज़्यादा जरूरी है कि जम्मू कश्मीर ने यहाँ पे हमारे जो प्रधान न्यायाधीश हैं उन्होंने कहा हुआ है कि आपको किसी भी तरीके से सितंबर 2024 तक जम्मू कश्मीर को राज्य का दर्जा बहाल करना, इसके अलावा चुनाव कराने हैं। इस तरीके से इलेक्शन कमीशन को आ, ये आदेश दिया हुआ है सुप्रीम कोर्ट ने कि आप सितंबर 2024 तक यहाँ पे इलेक्शन करवाइए और इस तरीके से बात कही हुई है। तो कुल मिला के ये 30 सितंबर 2024 की डेट दे रखी है, तो ये डेट आप याद रखिएगा, आपके लिए महत्वपूर्ण रहेगी। यहाँ पे इनका ये पूरा कोटेशन है। हम निर्देश देते हैं भारत के चुनाव आयोग 30 सितंबर 2024 तक पुनर्गठन अधिनियम की धारा 14 के तहत गठित जम्मू कश्मीर विधानसभा के चुनाव कराने के लिए कदम उठाए जाएंगे। राज्य का दर्जा जल्द से जल्द बहाल किया जाएगा। वैसे भी आप जानते हैं जो वहां पे रंजना देसाई जी हैं उनकी अध्यक्षता में जम्मू कश्मीर पुनर्सीमांकन अधिनियम जो आपका दोबारा से वहां पे सीटें बता रहा है, तो ये आपका ऑलरेडी इसकी रिपोर्ट भी आ रखी है और सरकार ने हाल में यहाँ पे जम्मू कश्मीर की सीटों के बारे में ही बात कर रखी है। तो ऐसे में यहाँ पे चुनाव होना लगभग तय हो गया है। जो रंजना देसाई जी का पुनर्सीमांकन था और डीलिमिटेशन कमीशन की जो अध्यक्षता थी उन्होंने ऑलरेडी रिपोर्ट सबमिट कर दी है। तो ये पूरी की पूरी आपके लिए न्यूज़ काम की है और बस आज हमारे लिए इतने ही पॉइंट थे। इनके पॉइंट कुछ याद रखिएगा। यहाँ पे 370 क्लॉज 3 याद रखेंगे आप, और जो इसमें जो आपका ये अधिनियम है तीन सौ सड़सठ में संशोधन हुआ है ये आप याद रखिएगा। बस इतने ही पॉइंट काम के हैं, बहुत ज़्यादा पॉइंट काम के नहीं हैं, तो बहुत ही ज़्यादा मतलब इसको कॉम्प्लेक्स करने की आवश्यकता नहीं है। बस इतना याद रखिएगा। 370 के कुछ कुछ ही प्रावधान थे जो जम्मू कश्मीर और भारत के रास्ते में रोड़ा बन रहे थे, तो उनको हटाया गया था। 370 पूरा नहीं हटाया गया संसद के द्वारा 5 अगस्त 2019 को, कुछ ही प्रावधान हटाए गए हैं। तो इस तरीके से ये आप पूरी खबर याद रखेंगे, बहुत महत्वपूर्ण खबर थी भारत के इतिहास में और आज के दिन इतिहास में जरूर याद रखा जाएगा। तो मिलते हैं किसी और सेशन में, आज के लिए इतना ही, नमस्कार।